नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री जो पीएम मोदी को लेकर बनाई गई है उसको लेकर पूरे देश भर में बवाल मचा हुआ है। स्क्रीनिंग को लेकर कल हमने देखा कि किस तरह से jnu में बवाल हुआ, उसके बाद आज Jamia Millia Islamia में भी स्क्रीनिंग की बात सामने आई है। शाम छह बजे का वक्त निर्धारित किया गया है जामिया में बीबीसी की इस डॉक्यूमेंट्री को दिखाने को लेकर। पर जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बीबीसी की इस डॉक्यूमेंट्री पर सरकार ने रोक लगा दी है, पर इसके बावजूद भी स्क्रीनिंग कराई जाने की मांग की जा रही है, जिसको लेकर जबरदस्त हंगामा मच रहा है। जामिया यूनिवर्सिटी के बाहर भी भारी पुलिस बल की तैनाती की गई है। एक तरफ एक विंग है जो स्क्रीनिंग को दिखाने की मांग कर रहा है, तो वहीं प्रशासन काफी ज्यादा सख्त है। काफी ज्यादा संख्या में यूनिवर्सिटी के बाहर पुलिस बल की भी तैनाती तैनाती की गई है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कल हमने देखा था कि किस तरह से jnu में बवाल हुआ, आज क्या फिर से जामिया में बवाल की तैयारी है?
देखिए, एक डॉक्यूमेंट्री को लेकर के इतना बवाल पूरे देश में, एक ऐसी डॉक्यूमेंट्री जो ठीक हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट के आदेशों और उनके न्याय के ऊपर सवाल खड़े कर रही है, साथ ही साथ एक ऐसा डॉक्यूमेंट्री जो किसी विदेश के द्वारा, विदेशी एजेंसी के द्वारा बनाया गया हो, उसको लेकर के आप देश में बवाल करेंगे। रेजिग्नेशंस हो रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के अंदर युद्ध चल रहा है और ये जो भाड़े के टट्टू हैं ये अलग-अलग जगहों पे स्टूडेंट मूवमेंट के नाम पे, स्टूडेंट पॉलिटिक्स के नाम पे हर यूनिवर्सिटी के अंदर ये कोहराम मचा रहे हैं। अब इस चीज़ को समझिए, जामिया में मना किया गया है कि स्क्रीनिंग नहीं होगी। क्यों? क्योंकि सरकार ने इसको बैन कर रखा है, लेकिन इनकी जिद है कि भाई वो करेंगे। कल jnu में हुआ था बवाल, रात में वहाँ पे खूब परेशानी हुई वहाँ लोगों को, क्योंकि लाइट काट दी गई, लेकिन फिर भी ये लोग मोबाइल पे देख रहे हैं। भाई देखना है, क्यूआर कोड से तुम लोगों को दिखा रहे हो, भेज दो, घर में अपने लोग बैठ के देखेंगे। आपको जब क्यूआर कोड है, जब वहां पे पब्लिक स्क्रीनिंग नहीं हुई, आपने क्यूआर कोड दे दिया, तो आप इस क्यूआर कोड को शेयर कर दो, लोग स्टूडेंट्स अपने अपने कमरे में हॉस्टल्स में बैठ के देख लेंगे। लेकिन अगर मनसा सिर्फ डॉक्यूमेंट्री को देखने की हो तब तो बात समझ में आए। ये वही चाहते हैं कि जो जामिया मिलिया के स्टूडेंट वो सीए के दौरान चाह रहे थे, ये चाहते हैं भाई पुलिस आए, पुलिस उनकी पिटाई करे, बवाल मचे, विजुअल आए,
कुछ लोगों की गिरफ्तारी हो,
गिरफ्तारी हो, ड्रामा बने, ताकि फिर उसको न्यूज उछाला जाए। आपको याद होगा वो शख्स जेल के अंदर है देशद्रोह के कांड में, वो शरजील इमाम। शरजील इमाम उस वक्त क्यों पकड़ा गया था और क्यों इसके खिलाफ इतना सब कुछ हो रहा है? क्योंकि वो एक स्टिंग ऑपरेशन में कहता हुआ पाया गया कि भाई देखिए हमें साफ-साफ आदेश दिया गया है। क्या आदेश दिया गया है कि कैमरा लेके जाओ, मीडिया को लेकर के जाओ और ऐसा बवाल करो जो विजुअली बड़ा इंटरटेनिंग हो, लाठी की आवाज हो, वहां पे बॉम्ब ब्लास्ट हो, इस तरह की चीजें करो ताकि वो पूरी वो विजुअल जो है सोशल मीडिया में जंगल की आग की तरह फैले, दुनिया भर में वो हिंदुस्तान को बदनाम किया जा सके। यही काम अब बीबीसी के डॉक्यूमेंट्री पे हो रहा है। क्यों किया जा रहा है? क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंट्री बनाई गई है ये उन्हीं लोगों के द्वारा, चाहे वो हरितोष बल हो, चाहे वो अरुंधति राय हो, इन तमाम लोगों ने मिलजुल करके बनाया है। इसकी फंडिंग कांग्रेस की तरफ से हो रही है। इसके तमाम किरदार वही हैं जो लगातार सुप्रीम कोर्ट में और सोशल मीडिया और मीडिया में अफवाह फैलाने का काम कर रहे थे। भाई डॉक्यूमेंट्री है, कौन सी नई चीज आ रही है, कौन सी बात ऐसी है दिखाई जा रही है उसमें जो पहले से देश को मालूम नहीं है? लेकिन आपको मोदी के खिलाफ बवाल करना है, आपको ये कहना है, ये साबित करना है कि भाई यहाँ पे बहुत फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का जो है वो उसके, उसका दमन हो रहा है, सारी चीजें हो रही है। तो ये दरअसल ये थके हारे कांग्रेसी, ये लेफ्ट लिबरल कबाल, ये वामपंथी जब हर चीज से हार जाते हैं तो इनको एक ही तरीका अब समझ में आ रहा है कि किसी न किसी मुद्दे के ऊपर इतना बवाल करो कि इंटरनेशनल मीडिया जो है उसमें इन्वॉल्व हो जाए। हिंदुस्तान को बदनाम करो, हिंदुस्तान अनस्टेबल कंट्री है, नॉन डेमोक्रेटिक है, यहाँ फासिज्म है, यहाँ हिंदू फासिस्ट लोग आ गए हैं, ये प्रचार हिंदुस्तान के बारे में पूरी दुनिया में करो ताकि हिंदुस्तान की जो साख जो बन रही है वो धूमिल हो जाए। यहाँ ना कोई बिजनेस आए, ना कोई इन्वेस्टमेंट हो, चीन से जो कंपनी छोड़ के हिंदुस्तान आ रही है वो ना आए, ये तमाम चीज़ें हो रही है। और अगर इनको ये लगता है कि 2024 में इस डॉक्यूमेंट्री के सहारे वो प्रधानमंत्री मोदी को हरा देंगे, तो इससे बड़ी मूर्खता और कुछ नहीं हो सकती।
मतलब ये माना जाए कि कल जिस तरह से JNU में प्रशासन के रोक के बाद भी स्क्रीनिंग जबरदस्ती की गई, हालांकि लाइट बंद करने के बाद फोन में दिखाया गया, वैसा ही आज बवाल ठीक जामिया में भी देखने को मिलेगा।
देखिए, आज तो बंदोबस्त थोड़ा ज़्यादा है, ये लड़के और भी ज़्यादा कुछ करके आएंगे, क्योंकि ये तो स्टूडेंट के पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं, इनको आदेश ऊपर से आता है। ये येचुरी से आदेश आएगा, ये जिहादी ग्रुप से आदेश आएगा, पीएफआई से आदेश आएगा, आईएसआई से आदेश आएगा कि भाई हंगामा करो, मारपीट करो, बवाल मचना चाहिए। अब ये बस में आग लगाएंगे, ये हिंसा भड़काएंगे, ये इनका एक धंधा हो गया है। देखिए तीन वजह है इस तरह की चीजों को हवा देने की। एक, विदेशी पैसा, ये दंगा के ऊपर धंधा करने वाले लोगों का जो धंधा चलता रहे, तो अब तो सब कुछ खत्म हो गया, सुप्रीम कोर्ट में भी सब कुछ खत्म हो गया, तो चलो भाई डॉक्यूमेंट्री के नाम से ही शुरू करते हैं। तो एक तो पैसा का एलिमेंट है इसमें, सरकार को पता करना चाहिए कि सब चीज़ को फंड कौन कर रहा है, कहाँ से ये सारी चीज़ें हो रही है, नंबर वन। नंबर टू, ये वही जिहादी नक्सली लेफ्ट लिबरल कबाल जो हिंदुस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है, दुनिया में प्रचारित करना चाहता है, वो इंटरनेशनल साजिश। और तीसरा, इसका चुनाव। अब देखिए कांग्रेस पार्टी के एनएसयूआई के लोग भी कह रहे हैं कि भाई हम तो दिखाएंगे। सोनिया गांधी के सबसे खास लीडर ए के एंटोनी का बेटा अनिल एंटोनी आज इस्तीफा दे दिया सारी चीजों से। वो क्यों? वो इसलिए कि भाई एक सेंसिबल सी बात है कि भाई देश के सॉवरेंटी के ऊपर, देश की इज्जत, देश की साख के ऊपर कोई प्रोपेगेंडा करने वाली एजेंसी वो हिंदुस्तान को बदनाम करने में जुटी हुई है, हम उसके साथ खड़े नजर आ जाएंगे। ये कौन लोग हैं? ये वही लोग हैं जो कश्मीर फाइल्स को प्रोपेगेंडा फिल्म कर रहे थे।
कल 26 जनवरी है, कहीं पीएम मोदी की डॉक्यूमेंट्री को लेकर बवाल ना कर दे।
कुछ बवाल नहीं होगा। ये लोग कायर लोग हैं, ये लोग पैसे पे काम करने वाले, ये आंदोलन जीवी धंधेबाज किस्म के लोग हैं। इनको 2002 से प्रधानमंत्री मोदी डील करते आ रहे हैं, इसलिए उनसे बेहतर इस तरह के लोगों को डील करने में और कोई महारत, महारत नहीं है। ये अच्छी तरीके से जानते हैं उसको कैसे टैकल करना है। ये 26 जनवरी को क्या बवाल करेंगे? इनके ये 26 जनवरी मानते हो तब तो दिक्कत क्या है कि हिंदुस्तान के अंदर में सब कुछ प्रोटेस्ट हो तो ये हो तो वो, आप उसको जायज ठहरा देते हैं। ये समझने वाली बात है कि भाई इस डॉक्यूमेंट्री तथ्यात्मक रूप से कितनी वैलिड है। कोई सच बता रहा हो तो वो उसके साथ देश दुनिया सब लोग खड़े हो जाएंगे। आप एक तो झूठ और प्रोपेगेंडा करना चाहते हो और वो भी आप उसमें जोर लगा करके, जोर आजमाइश से, तो ये सब कुछ नहीं है। ये सी ए गैंग जो यूपी चुनाव से पहले ये बवाल कर रहा था कि किसी तरीके से हम जीत जाएं, 2019 भी हो गया, सब कुछ हो गया, सारा कुछ, ये हर तरह से हर बार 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 इस तरह के मुद्दे को उठाते हैं। देश की जनता इनको जानती पहचानती है। ये टुकड़े टुकड़े गैंग यही सब करते करते इनकी ज़िंदगी खत्म हो जाएगी और हिंदुस्तान का ये बाल बांका भी नहीं कर पाएंगे।
धन्यवाद जानकारी के लिए। तो देखना होगा कि आज जामिया में क्या कुछ होता है, क्योंकि कल JNU में हमने देखा कि भयंकर दो पक्षों के बीच में पथरावबाजी की भी खबर आई, झड़प हुई, काफी ज्यादा बवाल कल रात को JNU में देखा गया। प्रशासन की तरफ से रोक के बावजूद भी वहां पे लाइट बंद कर दी गई कि ताकि स्क्रीनिंग ना हो सके, पर उसके बावजूद भी छात्रों ने लैपटॉप के माध्यम से फोन में देखा, क्यूआर कोड को शेयर किया गया। पाबंदी के बावजूद भी जमकर बवाल हुआ, जिसमें कई गिरफ्तारी की भी बात सामने आ रही है। और वही ठीक आज जामिया के स्टूडेंट्स भी मांग कर रहे हैं कि फिल्म की स्क्रीनिंग की जाए। छह बजे का वक्त रखा गया है। अब देखना होगा कि आज किस तरह से, कल तो JNU में बवाल हो गया और आज जामिया में किस तरह से बवाल वहां के स्टूडेंट्स करते हैं। इस बड़ी खबर पे Capital TV की नजर बनी हुई है। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.